rahul dravid sir और chetan sakaria की तरफ से बहुत ही इमोशनल स्टेटमेंट आया है, बल्कि chetan sakaria तो डेब्यू करने वाले हैं sri lanka tour के लिए, तो उनका तो काफ़ी भावुक बयान है जिसके बारे में हम इस video में जानेंगे। तो हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो rahul dravid sir का तो काफ़ी, उनका भी काफ़ी इमोशनल रहा एक तरीके से। वो कह रहे हैं कि मैं एक हर एक यंगस्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से समझता हूँ और समझने की कोशिश करता हूँ कि उन्होंने अपने टाइम पर बहुत ही ज़्यादा टफ डेज देखे हैं, बहुत ही ज़्यादा बेंच पर बैठे रहते तो उनको मौका नहीं मिलता था और उनको काफ़ी टाइम बाद मौका मिलता और तभी वो लेजेंड बैट्समैन बने और काफ़ी शानदार पर्सन बने और उनको पूरी वर्ल्ड में जाना जाता है, उनकी रिस्पेक्ट की जाती है। परंतु उन्होंने कहा क्या कि वो अपने ज-, जैसा उन्होंने अपने स्ट्रगलिंग डेज व्यतीत किए थे, अब वो नहीं चाहते कि इंडिया के जो यंगस्टर्स हैं वो करें। तो उन्होंने कहा कि जो sri lanka का tour आने वाला है उसमें वो इंडिया के हर यंगस्टर्स को मौका देने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा यंगस्टर्स को मौका देंगे और उनका टैलेंट निखार बाहर आएगा सबके सामने कि हाँ भी उनके अंदर कितना टैलेंट है। तो rahul dravid sir ने एक और बात कही कि जो ये जो टीम इंडिया है इसके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और बहुत ही बेहतरीन टीम ये चुनी गई है और इसमें जितने भी प्लेयर्स हैं वो rahul dravid sir के जो अंडर रह चुके हैं और उनसे बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग ले चुके हैं। ये तो रही rahul dravid sir की बात कि उन्होंने कहा कि यहाँ पे वो बहुत सारे प्लेयरों को मौका देंगे। और अब chetan sakaria की भाई बहुत ही इंस्पिरेशन पर्सन है, ipl में बहुत ही शानदार प्रदर्शन रहा इनका और काफ़ी इंप्रेसिव भी रहे, परंतु जो इनकी लाइफ रही है बहुत ही अप एंड डाउन के साथ रही है। अभी जो कोविड है उसमें इनके पिताजी की डेथ हो गई है और जो इनके भाई है वो कुछ टाइम पहले ही डेथ हो गई थी उनकी भी, परंतु यहाँ पर ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सन निकल कर सामने आए और इन्होंने यह कहा है कि मेरी लाइफ में बहुत अप्स एंड डाउन्स आए हैं, मैं चाहता था कि मेरे पिताजी मुझको इंडिया की जर्सी में देखे, इंडिया की जर्सी तो हर एक व्यक्ति का सपना होता है और उस व्यक्ति को शायद मैं अब जी पाऊँगा। और उन्होंने यह भी बोला कि हर एक यंगस्टर को भी वो यह सीख देना चाहते हैं कि वो परिस्थितियों में अपने आप को न ढाले और अपने आप को अलग तरीके से सबके सामने लाए और परिस्थितियों में कभी हार ना माने, अपने आप को हमेशा बूस्टअप रखे और अप्स एंड डाउन सबके लाइफ में आते हैं परंतु उनको तो अपनी लाइफ में आगे बढ़ना ही पड़ेगा। यही chetan sakaria ने कहा और कहा कि अपने बुरे दिन में कभी मत झुकना, अपनी मेहनत लगातार करते रहना, लाइफ में सक्सेस जरूर मिलेगी। और अब तो उनको सिर्फ इंडियन जर्सी जब मिलेगी उसका इंतजार है कि उनको प्लेइंग इलेवन में मदद मिलेगी या नहीं मिलेगी, मौका मिलेगा नहीं मिलेगा, आप comment, comment box में जरूर बताएं। और आप chetan sakaria के बड़े फैन हैं या फिर rahul dravid sir के, या फिर दोनों के comment बॉक्स में बताएं और दोनों के स्टेटमेंट आपको कैसे लगे ये मुझे जरूर बताएं नीचे comment बॉक्स में। तो I hope जो मैंने आपको बताया आपको अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और क्रिकेट रिलेटेड कंटेंट के साथ।